हले दोस्तों नमस्कार स्वागत है आप सभी का टार्गे टडड़ा श्टड़ी यूटूब चलफर तो दोस्तों जैसा कि आपके आज आरार्वी NTPC CBT1 का आंसर की आज चुका है रेलवे की तरप से और ज्यादा तो लोग ने अभी तक अपने आंसर की कुछ चेक भी कल लिय या फिर यह मेरे जो इसकोर बनना है क्या यह CBT2 के लिए काफी है या फिन नहीं है और क्या मैं CBT2 के लिए क्वालिफाइग कर पाऊंगा या फिन तो दोस्तों आपके इन सारे सवालों के जवाब इस वीडियो में मिलने वाले है तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं और इए आप शुआन पूरों आप समझने की कोशिश किएगा तो दोस्तों जो सेफ होता है या फिर एक्सपर्टेट कटाव या फिस कटाव जो होती है वह किस कीशीं पर करते यह सारी पॉइंटे जैसे की जो कटाव होती होभीडिफेंड करती है पहला थो ता आपका नमबर ह से फार्म भरे गए तीसरा जो होता है आपका attendance ठीक है आटेंडेंस और चौथा जो आपका जो होता है paper का level होता है paper का level इन चारों चीजों पर आपका जो cut-off होता है वो कि आपके जाता है अब देखिए इसमें चो वेकंसी आई थी वह कितनी आय थी टोटल सबसे पहले देखेंगे इसमें तो सबसे पर उदेखिए भूश फ़वरे गयते एक करोड़ 26 लाग बरे गयते तेक करोड़ 26 लाग कुछ फ़वरे गयते ठीक है जो अब तक जो अरे जोन 48% बन रही है ठीक है 47 से 48% आपके एवरेज अटेंडेंस बन रही है ठीक है यह हो गई बात अर तीसरा चीज़ यह जो पेपर का लेवल होता है इस पे डिपेंड करता है कि आपका जो एक्सपेक्टेड कटाफ क्या हुआ है इससे आपका नॉलराइशन पर नंबर आपके 277 ठीक है एक करोड़ 26 लाग के असपास आपके फार्म बरे गए थे और जो अटेंडेंस थी आपके 48 परसंट थी ठीक है अगर इसको अगर अगर लगवग लगवग 50 भी माल लें तो आप कहें जो कितना ठीक है 50 और 63 लाग लगवग होंगे ठीक है 63 लाग लगवग होंगे एवरेज अटेंडनेंस माननी गई है जो आर्यलवे की तरफ से ठीक है तो अगर इसको हम देख सकते तो 55 लाग भी आप जा सकते है ठीक है 55 लाग भी अटेंडनेंस जाएगी आपकी यह हो गया अब तो बात आती पेपर के लेबल की कुछ पेपर रहा होंगे जो आउथ आपके जो स्कोर बनने वाले होंगे अब देखे नार्वाइसन में कितने स्कोर बनने वाले हैं अब यह देख लिए ठीक है अब यहां पर देखे सबसे पहले अब देखे नार्वाइसन में कितने कितने स्कोर आपके बनने वाले है जिनका सिप्ट अगर टफ रहोगा देख जिनके लिए आपका 10 से 15 नमबर बढ़ेगा और आपका जो जिनका इजी सिफ्ट रहोगा उनके 5 से इजी सिफ्ट रहोंगे 5 से 10 नमबर इनके बढ़ेंगे ठीक है यह हो गया आपके अगर आपके जो एक्कुरेसी अब देखे नार्मलाइशन में देखे एक चीज आपके डि कितने कब डिंट करती है यह आपके डिपेंड करती है नार्मलाइशन पी नमबर बढ़ांगे जिनके अकुरेसी अच्छी रहेगा उनको इस तरह के नमबर मिलने वाले होगी चाहे वह इसमें होगे चाहे अकुरेसी में होगी तो एक च्छी होगी अब जैसे एक स्टूडे किया है उसके 90 सही है ठीक है तो ठीक है उसके 10 गलत है तो इसकी जो 90% इसके accuracy माने जाएगे और इसकी 50% माने जाएगी ठीक है अगर वहीं पर कोई student है जो आपका 70% attempt किया और उसके 70 के 70 सही है तो इसके 100% accuracy माने जाएगे इसको अच्छा इसको benefit मिलने वाला होगा नावलाईशन में ठीक है बहले इसका shift जो है tough रहा हो या फिर इजी रहा हो यह आपके different करेगा कि आपने accuracy किसके साथ अच्छे किया है तो accuracy आपके नावलाईशन में बहुत बड़ा रोल प्ले करने वाली है यह चीज़ा आपको जानने होगी ठीक है अब बात करते है cbt2 के लिए कितने safe score के होगी ठीक है अब देखिए railway जो है 20 गुरा candidate को बलाएगा cbt2 के लिए cbt2 के लिए kutna होगे सात लाग पांच चालीस यह सात लाग पांच चालीस गंडेट होंगे जो cbt2 के लिए railway तरफ से बुलाई जाएंगे ठीक है यह cbt2 के लिए बुलाई जाएंगे अब देखे अब जिसमें अभी आपने देखा कि 55 लाख जो है आपके 55 लाख आपकी अटेंडेंस रही होगी उस 55 लाख में से आपके 7 लाख इस्टुडेंट अब उसके बाद देखे अभी तो मैंने कुछ पोल कराया है आप इस चीज और करिएगा जैसे मैंने चैनल के कम्यूटी पे पोल किया है आप वहां पर जाके अपने अटेंट को शेयर कीजिए आपके जो रामार्क बनना है अभी दोस्तों आप जीनों ने अपने आंसर के कि अथा आओ से ओख जो बढ़ने वाले हाओ जो भी वी राहा हूगा उसके अधहर पर आपके नॉनएसं में कुछ नंबर बढ़ेंगे विकाली साल बहुत हाइक कड़ाब मैं करूंट हिती कि युक एपै चीजे पर पिल्कुल भी मुंज़ाओ, तो यह चीज आप बिल्कुल मान किते हैं कि पिछली बार बहुत जादे कटाव गई थी ठीक है साथ पिछली बार CBT के लिए एक ही हुआ था उसके बाद आपका सीधे टाइपिंग या फिर डिस्क्रिप्टिव जो भी था उसमें हो गया था CBT-2 उसमें नहीं हुआ था पिछली बार ऐसा कुछ हम जानते हैं तो दोस्तों इसकोल मिला कि यह है कि आपके आप देखे बात करते हैं जिसे कुछ ऐसे जोन है जिसमें जिनके पिछली मलाब अगर आप देखने अगर उसमें तो जिनके 75 से या फिर 70 से 75 प्लस अगर स्कोर ग आपके सिल्य गुड़ हो गया मालदा हो गया ऐसे कापी सारे जो है यह जो लो कटाफ आफ आले माने आते तो इस पर देखे आप जो नावलाइशन पर अगर देखे अब कुल मिलाके जो आपके से प्लस बन नहीं है पच्पन से प्लस बन नहीं है या फिर ठीक है मिनिमम आपके जो मार्क अगर 60 प्लस बन नहीं है तो आप सीवीटी टू के लिए तैयार हो जाओ ठीक है और अगर आप और पी किसी कटेगरी से बिलौंग करते हैं जन्रल के अलावा ठीक है तो आपके अगर 50 प्लस अगर इसकोर बन नहीं है तो आप जाके सीरे सीवीटी टू की क्योंकि बहुत जारी स्टूडेंट को लिया जाने वाला सीवीटी टू में और अगर आप जन्रल यूवार के अलामा किसी और काटेगरी से बिलौंग करते हो आप सीधे जाके 50 अगर हो रहें तो 50 प्लस अगर आप जा रहो तो आप अपने सीवीटी टू की तैयारी सुरू ठीक है दोस्तों और दोस्तों यह अभी तो मैं कुछ कम दाटा पर कटाने की कोशिस किए आप सीधे सीधे हमारे चैनल के कम्यूंटी चले आना वहां पर मैंने जो पॉल क्रिएट किया है और अपने अटेम्ट करना और अपने अटेम्ट के बताना कि अपने इतने अबिद करता हूं आप सभी इस चीज को समझाँगे कि कि इनकिन जीजों पर डिसाइड की जाती है और कौन-कौन से ऐसे जोन होंगे जो जहां पर हाई कट आप जाने की कुछ चांसे जाने की कहां पर कम जाने की चांसे जाने और इसलिए अगर आप अभी तक आंसर की नहीं चेके तो आप चेक करिए और चैनल के कम्यूटी पर जानिए अवाँ पर जो पॉल मैंने क्रेट किया उस पर अपने अटेंड को सेर किए ताकि मैं कल जो वीडियो बनाने वाला हूं उसमें अच्छे डाटा के साथ आप सभी को एक बहतर वीडियो दे सबूंच बहतर कट आप प्रडिट करके ताकि आप सभी अपने मेंस के याने की सीवीटी टू के लिए अच्छे तरीके से लग पाऊ और इनसे और रोपाऊ कि मैं आप सीवीटी टू के लिए लगू या फिर ना लगू ठीक है दोस्तों तो इस